Hello Friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस video me hum डिस्कस करने वाले हैं स्पंज आयरन के बारे में, और सबसे खास बात यह है कि इस video me hum जानेंगे कि आखिर इसे स्पंज आयरन क्यों कहा जाता है, इसके नाम का क्या मतलब है, क्यों हम इसे स्पंज आयरन कहते हैं। जब हम कभी स्पंज के बारे में सोचते हैं तो हमारे दिमाग में क्या ख्याल आता है, एक ऐसी सॉफ्ट सी चीज़, एक ऐसा सॉफ्ट सा ऑब्जेक्ट जिससे हम कार, बाइक को अपने वॉश कर सकते हैं, जिसमें बहुत ही, जो बहुत ही सॉफ्ट रहता है। लेकिन स्पंज आयरन, क्या ये स्पंज और आयरन से मिलाकर बना हुआ है, इन दोनों के कॉम्बिनेशन से बना हुआ है? क्या होता है आखिर स्पंज आयरन और क्यों इसका नाम स्पंज आयरन रखा गया है, इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। स्पंज आयरन यानी कि डायरेक्ट रेड्यूस्ड आयरन, जिसे कि स्पंज आयरन भी कहा जाता है, इसको बनाया जाता है डायरेक्ट रिडक्शन करके, आयरन ओर का डायरेक्ट रिडक्शन करके बनाया जाता है। और ऐसा करने के लिए या तो गैस का इस्तेमाल किया जाता है या फिर कोल का इस्तेमाल किया जाता है। और स्पंज आयरन बनाने के लिए क्या किया जाता है, जो आयरन की ओर ओर्स हैं यानी कि जो लौह अयस्क हैं उसका इस्तेमाल किया जाता है। स्पंज आयरन के लिए हेमेटाइट लौह अयस्क का इस्तेमाल किया जाता है। छह प्रकार के आयरन के अयस्क होते हैं, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, जियोडाइट, लिमोनाइट, पायराइट और सेडेराइट। इसमें से हेमेटाइट का ही ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है। ऐसा करने के लिए इसे एक भट्टी में, जिसे कि रोटरी किलन कहा जाता है, जो घूमती रहती है किलन, उसमें हीट किया जाता है। 950 से 1100 तक डिग्री सेंटीग्रेड तक इसका टेम्परेचर जो है उसे मेंटेन किया जाता है। और यहाँ पर जो आपका हेमेटाइट है वो होता है F E two O three, उसका केमिकल रिएक्शन होता है। F E two O three आपका हेमेटाइट है जो कि लौह अयस्क है। इससे ऑक्सीजन को हटाया जाता है। रिडक्शन का मतलब होता है ऑक्सी रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो ये है आपका किलन। यहाँ किलन में आयरन और कोल और डोलोमाइट को साथ में हीट किया जाता है। तो वहाँ पर केमिकल रिएक्शन जो होता है वो आप पहले देख चुके हैं। इस केमिकल रिएक्शन में होता ये है कि आयरन ओर जिसमें कि ऑक्सीजन है उसमें से ऑक्सीजन को रिमूव कर दिया जाता है और फिर यहाँ पर सिर्फ आपके पास आयरन बच जाता है और उस आयरन को कहा जाता है स्पंज आयरन। अब बात करते हैं इसे आखिर स्पंज आयरन क्यों कहा जाता है। जब हम स्पंज आयरन को माइक्रोस्कोप से देखते हैं, यानी कि जब हम माइक्रोस्कोपिक व्यू बहुत करीब से अगर हम स्पंज आयरन को देखें तो हमें क्या दिखेगा।
हर किसी ऑब्जेक्ट का जो है अपना एक व्यू आता है अगर हम उसे माइक्रोस्कोप से देखते हैं तो। अगर हम स्पंज आयरन को माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो कुछ इस तरीके का व्यू आएगा, यानी कि उसका माइक्रोस्कोपिक व्यू आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर है और ये सेम स्पंज की तरह है। अगर हम किसी स्पंज को बहुत करीब से देखें तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, यानी इसमें बहुत सारे गैप्स दिखेंगे, बीच में वॉइड्स दिखेंगे आपको, और एक जाली नुमा संरचना, मधुमक्खी के छत्ते की तरह एक संरचना दिखेगी जिसे कि आप स्पंज की से कंपेयर कर सकते हैं। हूबहू स्पंज की तरह ही यहाँ पर एक संरचना निकल के सामने आती है जब हम उसे माइक्रोस्कोप से देखते हैं, और इसीलिए इसका नाम रखा गया है स्पंज आयरन। जो स्पंज आयरन है वो एक सेमी फिनिश्ड प्रोडक्ट है, यानी कि फाइनल प्रोडक्ट नहीं है ये। स्पंज आयरन को फिर से प्रोसेसिंग करना पड़ता है फाइनल प्रोडक्ट ऑब्टेन करने के लिए। स्पंज आयरन से डायरेक्ट स्टील प्रोड्यूस करने के लिए उसे फर्नेस में हीट किया जाता है, साथ में कुछ और उसमें सब्स्टिट्यूट्स डाले जाते हैं जैसे कि पिग आयरन और रॉट आयरन्स, स्क्रैप्स या फिर और कुछ कुछ जो हमें हमारी जो रिक्वायरमेंट है, जिस तरीके का हमें स्टील चाहिए, और फिर उसे मेल्ट करके फिर कास्टिंग मशीन्स से डायरेक्ट कास्ट किया जा सकता है, बिलेट, ब्लूम्स, जो भी प्रोडक्ट हम फाइनल प्रोडक्ट चाहें हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो इस तरीके से आयरन ओर से यानी कि लौह अयस्क से आपका जो है लोहा वो बनता है। तो दोस्तों इस video का मेन मकसद ये था आपको ये समझाना कि आखिर स्पंज आयरन को स्पंज आयरन क्यों कहा जाता है, उसके पीछे का रीज़न क्या है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये video आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर ये video एक परसेंट भी आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा। मैं ये सारे video बहुत मेहनत से बनाता हूँ, अगर आपको पसंद आए तो बिल्कुल लाइक करिएगा। Thanks for watching.